हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है। हर पल बीते लम्हों की अनुगूंज है।
नमस्कार। कार्यक्रम अनुगूंज की आज की कड़ी को लेकर आपके समक्ष उपस्थित हैं हम मंगत राम।
और रमा पांडे। कार्यक्रम अनुगूंज की हर कड़ी में हम आपको मिलवाते हैं किसी एक क्षेत्र के विशिष्ट व्यक्तित्व से और आज की इस कड़ी में हम आपको हिंदी के एक ऐसे नाटककार और कहानीकार से मिलवाएंगे जिसे हिंदी के नई कहानी आंदोलन का स्तंभ माना जाता है।
आइए मिलते हैं हिंदी साहित्यकार Mohan Rakesh से।
Mohan Rakesh का जन्म 8 जनवरी 1925 को अमृतसर, पंजाब में हुआ था। उनके पिता वकालत करते थे और साहित्य प्रेमी थे। उन्होंने लाहौर के ओरिएंटल कॉलेज से संस्कृत में शास्त्री की परीक्षा पास की और पंजाब विश्वविद्यालय से हिंदी और अंग्रेजी में स्नातकोत्तर की पढ़ाई की।
अपनी शिक्षा पूरी करके Mohan Rakesh ने एक शिक्षक के रूप में कार्य करना आरंभ किया। इसी के साथ उन्होंने कहानी लेखन भी आरंभ किया। उनकी पहली प्रकाशित कहानी भिक्षु थी, जो 1946 में सरस्वती पत्रिका में छपी थी।
Mohan Rakesh कई वर्ष तक शिमला, जालंधर, दिल्ली, बंबई में नौकरी और अध्यापन करते रहे। फिर वो अध्यापन छोड़कर सारिका पत्रिका के संपादक बन गए। पचास के दशक में जब देश भर में सांस्कृतिक पुनर्जागरण का दौर था, उस समय Mohan Rakesh कहानी लेखन क्षेत्र में एक नक्षत्र बनकर उभरे।
यही वो समय था जब Mohan Rakesh कहानी विधा द्वारा हिंदी साहित्य नभ पर चमके। उनकी कई प्रमुख कहानियों जैसे जानवर, बनिया बनाम इश्क, अर्धविराम, मिस पॉल, कटी हुई पतंगें, ग्लास टैंक, सतयुग के लोग, जानवर, मलबे का मालिक आदि ने हिंदी कहानी लेखन को एक नई दिशा दी।
उनके कहानी लेखन का कथावस्तु शहरी मध्यम वर्ग था। उनकी कई कहानियों में भारत विभाजन की पीड़ा भी थी, परंतु उनको अधिक पीड़ा साहित्य के बाजारीकरण से थी।
यही पीड़ा उन्होंने आकाशवाणी को दिए एक साक्षात्कार में अभिव्यक्त की थी।
पुस्तक आज एक रचना का नाम नहीं, प्रकाशित होने वाली एक वस्तु का नाम है।
This is All India Radio Archives recording.
यह वस्तु आज सृजन के तर्क से नहीं, उत्पादन और खपत के तर्क से निर्धारित होती है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
जितने बड़े बड़े प्रकाशक हैं, वे आज साहित्य नामक माल का बाज़ार ढूँढने में लगे हैं।
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
वे बाज़ार का तर्क रचना पर लागू करके उसका रूप विकृत किए दे रहे हैं।
This is All India Radio Archives recording.
वास्तविक साहित्य के लिए क्योंकि बाज़ार नहीं है, इसलिए प्रकाशक भी नहीं है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
या फिर कहा जाता है, साहित्य क्षेत्र में गुटबंदी बहुत है।
This is All India Radio Archives recording.
एक गुट दूसरे गुट को उभरने और पनपने का अवसर नहीं दे रहा। वह जो वहाँ वालों की गुटबंदी है, वह यहाँ वालों की गुटबंदी को अपने सर्जनात्मक धरातल की ठीक से खोज नहीं करने दे रही।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
इस गुटबंदी का नाश किए बिना कुछ भी कर पाना संभव नहीं है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
आवश्यकता है इस गुटबंदी के उन्मूलन के लिए पहले एक सशक्त आंदोलन उठाने की।
This is All India Radio Archives recording.
जो जो नाम इन गुटबंदियों में उभर कर सामने आए हैं, उन्हें अनाम कर देने की।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
या फिर कहा जाता है, संपादक बहुत पक्षपाती हैं, अपनी अपनी गद्दियों से चिपके हैं।
This is All India Radio Archives recording.
उनकी गद्दी परस्ती ने बहुत गंदगी फैला रखी है, साहित्य के वातावरण को दूषित कर दिया है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
ये गंदगी तभी दूर हो सकती है जब इन्हें गद्दियों से हटाकर किन्हीं दूसरों को
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और न जाने किन दूसरों को उनकी जगह बिठा दिया जाए।
Mohan Rakesh के प्रमुख कहानी संग्रह हैं खंडहर के इंसान, बादल नए, जानवर और जानवर, जिंदगी और एक, आकाश का फौलाद, आज के साए, मिले जुले चेहरे आदि।
Mohan Rakesh लगभग एक वर्ष तक सारिका का संपादन करने के उपरांत दिल्ली में रहकर स्वतंत्र लेखन कार्य करने लगे। यही स्वतंत्र लेखन उनकी जीविका का साधन बना।
Mohan Rakesh की बहुमुखी प्रतिभा नाटक लेखक और उपन्यासकार के रूप में भी प्रस्फुटित होकर उभरी। उस समय भारतेंदु हरीशचंद्र और जयशंकर प्रसाद हिंदी के शीर्ष नाटक लेखक थे। Mohan Rakesh के नाट्य लेखन ने उनकी इस परंपरा को न केवल आगे बढ़ाया बल्कि उसे एक नई दिशा दी। कहानी से वो नाट्य लेखन में क्यों मुड़े, Mohan Rakesh ने स्वयं बताया था।
पहले बचपन में मैं स्कूल के ड्रामा में हिस्सा लिया करता था।
This is All India Radio Archives recording.
उसके बाद जब मैं लाहौर में पंजाब यूनिवर्सिटी संस्कृत सोसाइटी की तरफ से दो नाटक खेल रहा था, तब मुझे कहीं ये लगने लगा था कि मैं खुद नाटक लिख भी सकता हूँ और मुझे लिखने चाहिए।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
ये बात है सन चवालीस पैंतालीस की।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग।
उसके बाद भी कॉलेज में पढ़ाते हुए मैंने कुछ नाटक स्टेज किए। तो एक तरह से स्टेज के साथ मेरा ताल्लुक अंदर अंदर से काफ़ी देर पहले से बना रहा है।
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मेरे दिमाग में एक जब कोई आइडिया बनता है तो उसके में ही कहीं अफसाना या ड्रामा के जरासीम होते हैं।
This is All India Radio Archives recording.
मुझे लगता है कि ये चीज़ अपने आप में ही ये मांग करती है, उसकी ये डिमांड है कि वो एक ड्रामा की शक्ल अख्तियार करे या एक अफसाना की शक्ल अख्तियार करे।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
इसलिए मैं आज भी ये नहीं कह सकता कि मैं अफसाना लिखना बिल्कुल छोड़ दूँगा।
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग।
हालाँकि मैंने कहा कि धीरे धीरे मेरा ज़्यादा रुझान इस तरफ़ होता गया है, ड्रामा की तरफ़।
This is All India Radio Archives recording.
मगर इस वक्त आज जो चीज़ मैं मेरे हाथ में है, जो मैं लिख रहा हूँ, वो है एक नॉवल।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और इससे कुछ ही दिन पहले जो आखिरी चीज़ मैंने लिखकर शाया होने के लिए भेजी है, वो है एक अफसाना।
This is All India Radio Archives recording.
तो ये बात कि सिर्फ़ अफसाना, ये जो मीडियम है, ये अपने आप में ही मुझे अधूरा महसूस हुआ और उस वजह से मैंने इस तरफ़ कदम उठाया, ऐसी बात नहीं कि कुछ हद तक अफसाना और नॉवल, ये बहुत हद तक जो चीज़ें
Akashvani संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मैं अपने ज़ाती तजुर्बात को जब लिखकर सामने रखना चाहता हूँ तो उनको इन दो चीज़ों की शक्ल देता हूँ।
This is All India Radio Archives recording.
मगर जहाँ तक ड्रामा का ताल्लुक है, उसमें मैं ज़्यादा इम्पर्सनल हो सकता हूँ।
Mohan Rakesh की नाटक लेखक के रूप में सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि उनका पहला नाटक आषाढ़ का एक दिन रही। ये नाटक सन उन्नीस सौ अट्ठावन में प्रकाशित हुआ था और आधुनिक युग का अग्रणी नाटक माना जाता है। इस नाटक में महाकवि कालिदास के जीवन में प्रेम या सफलता चुनने के द्वंद्व को आधुनिक मानव के रूप में रखा गया है।
आषाढ़ का एक दिन इस नाटक लेखन के विषय में Mohan Rakesh ने बताया था।
आषाढ़ का एक दिन लिखते वक्त भी उसी अपने अंदर के संस्कार ने मेरी सहायता की,
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की
मेरी मदद की। मगर मैं दूसरी तरफ़ ये ज़रूर कहूँगा कि हिंदी में स्टेज की कोई ट्रेडिशन नहीं है, इसलिए पहले से
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कोई तकनीक अपने सामने रखकर या उसके बारे में सोचकर मैंने ये नाटक नहीं लिखा।
This is All India Radio Archives recording.
ये समझ लीजिए कि ये सब कुछ अपने अंदर ही, मेरे अंदर का कोई स्टेज है जिसने इस सारी चीज़ को ये शक्ल दी है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मैं शुरू से संस्कृत पढ़ता रहा हूँ, इसलिए कालिदास की जितनी भी लिखी
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
चीज़ें हैं उनके साथ कहीं मैं अपने अंदर से जुड़ा रहा हूँ। कालिदास की लिखी चीज़ें क्योंकि मुझे बहुत पसंद थीं, इसलिए भी कहीं इस नाटक के लिखने में
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग।
मुझे दिलचस्पी हुई। दूसरी तरफ़ मैं चाहता था एक ऐसा सिंबल जो कि हमारे आज तक की जितनी वो क्रिएटिव एक्टिविटी है
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
उसको सामने रखने में मुझे मदद दे। तो कालिदास का नाम एक सही सिंबल मुझे मालूम हुआ।
This is All India Radio Archives recording.
आषाढ़ का एक दिन उस जमाने का नाटक नहीं है, उस जमाने के हालात को मैंने उस नाटक में सामने नहीं रखा।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग।
बल्कि आज की ही एक जद्दोजहद को, आज के एक अदीब के
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मन में जो हलचल है, उस हलचल को आ, सामने रखने की कोशिश की है और उसके लिए symbol के तौर पर मैंने Kalidas के नाम का इस्तेमाल किया है।
This is All India Radio Archives recording. आइए अब सुनते हैं Mohan Rakesh द्वारा लिखे नाटक आषाढ़ का एक दिन का एक अंश।
इसीलिए तो कह रही हूँ, मनुष्यों के सोने के लिए शैया होती है, पशुओं के लिए नहीं।
This is All India Radio Archives recording.
इसे मुझे दे दो मल्लिका। इसके लिए मेरी बाहों की शैया ही पर्याप्त होगी।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की
मैं इसे घर ले जाऊँ।
और राजपुरुष दंतुल तुम्हें ले जाते देखता रहेगा।
रिकॉर्डिंग है।
यह राजपुरुष की रुचि पर निर्भर करता है।
This is All India Radio Archives recording.
राजपुरुष की रुचि अरुचि क्या होती है? संभवतः इसका परिचय तुम्हें देना आवश्यक होगा।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की
संभवतः।
ठहरो
संभवतः।
रिकॉर्डिंग है।
राजपुरुष, हरिण शावक के लिए हठ मत करो। तुम्हारे लिए प्रश्न अधिकार का है, उनके लिए संवेदना का।
This is All India Radio Archives recording.
कालिदास निशस्त्र होते हुए भी तुम्हारे शस्त्र की चिंता नहीं करेंगे।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कालिदास, तुम्हारा अभिप्राय है जिनसे मैं अभी बात कर रहा था वे कवि कालिदास हैं?
This is All India Radio Archives recording.
हाँ हाँ, किंतु तुम कैसे जानते हो कि कालिदास कवि हैं?
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कैसे जानता हूँ? उज्जैनी की राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति ऋतु संहार के लेखक कवि कालिदास को जानता है।
This is All India Radio Archives recording.
उज्जैनी की राज्यसभा का प्रत्येक व्यक्ति उन्हें जानता है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
सम्राट ने स्वयं ऋतु संहार पढ़ा और उसकी प्रशंसा की है। इसलिए आज उज्जैनी का राज्य ऋतु संहार के लेखक को सम्मान करना और उन्हें राजकवि का आसन देना चाहता है।
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
आचार्य वररुचि आज इसीलिए उज्जैनी से यहाँ आए।
आषाढ़ का एक दिन नाटक के उपरांत Mohan Rakesh ने अनेक नाटक लिखे। उनके लिखे अनेक नाटक रंगमंच पर सफल रहे। उनके लिखे नाटकों को नाट्य निर्देशकों ने अखिल भारतीय स्तर पर रंगमंच पर प्रस्तुत किया।
उनके लिखे अन्य प्रमुख नाटक हैं पैर तले की जमीन, अंडे के छिलके, लहरों के राजहंस और आधे अधूरे। नाटक लहरों के राजहंस में Mohan Rakesh ने भौतिक और आध्यात्मिक जीवन के बीच जीवन की सार्थकता को दर्शाया है। ये नाटक बौद्ध काल की पृष्ठभूमि पर है।
रंगमंच पर Mohan Rakesh के नाटकों को अपार सफलता मिली। रंगमंच के विषय पर Mohan Rakesh ने बताया था,
मैं समझता हूँ कि इधर ख़ास तौर से दिल्ली में एक नई रौ जो हमें ड्रामा में नज़र आ रही है उससे
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
लगता है कि ये जितना भी तजुर्बाती ड्रामा है उसकी एक बहुत अच्छी बुनियाद रखी जा सकी है।
This is All India Radio Archives recording.
मराठी और बंगला में ड्रामा ये माना जाता रहा है, कम ड्रामा नहीं तो थिएटर कम से कम ये माना जाता रहा है कि बहुत developed है, बहुत आगे है, मगर वो सब कन्वेंशनल है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
वो एक मुकाम तक आकर जहाँ से आगे ए, से तजुर्बे की शुरुआत होती है, उस मुकाम तक आकर वो थिएटर रुक गया है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
इसलिए अगर आज का हम बंगला का या मराठी का जो तजुर्बाती थिएटर है उसे देखते भी हैं तो उसमें हमें वो चीज़ नहीं मिलती जो कि दिल्ली के थिएटर में, और इसकी वजह ये है कि दिल्ली में
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कोई ट्रेडिशन नहीं। जब जो आदमी बगैर किसी ट्रेडिशन के शुरू करे, उसे जहाँ ये एक तरफ ये कमी है कि उसको बिल्कुल ही
This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
एक सिफर से शुरू करना है, वहाँ दूसरी तरफ उसको इस बात का एडवांटेज भी है कि वो आदमी किसी तरह से महदूद नहीं, बंधा हुआ नहीं।
This is All India Radio archives recording.
तो अब देखें, इससे अलगाजी के आने के बाद ख़ासतौर से दिल्ली में हम देखते हैं कि काफ़ी हद तक थिएटर का जो चेहरा है बदल गया है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
पहले तो कुछ एक कॉमेडीज़ या कि बहुत जो एक्स्ट्रा वैगेंजा किस्म के ड्रामा जो थे उनका ही चलन था यहाँ, या फिर ये था कुछ इब्सन खेल लिया जाता था या एक आध बार कभी चेखव का या टेनेसी विलियम्स का एडेप्टेशन।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मगर इधर इन कुछ सालों में हम देखते हैं कि दिल्ली में he Hindustan की मुख्तलिफ ज़बानों के जो अच्छे नाटक हैं, कई बार उन ज़बानों में खेले जाने से पहले खेल लिए जाते हैं।
This is All India Radio archives recording.
नाटक आधे अधूरे में Mohan Rakesh ने मध्यम वर्ग के परिवारों की त्रासदी, उनके संबंधों और कलह का बखूबी चित्रण किया है। Mohan Rakesh एक परिवार के जीवन के अंधेरों को दर्शकों के बीच इस नाटक के द्वारा प्रकाश में लाए।
आइए सुनते हैं Mohan Rakesh के नाटक आधे अधूरे का एक अंश, जिसमें एक पात्र में हैं अभिनेता ओम शिवपुरी।
अपनी जिंदगी चौपट करने का जिम्मेदार मैं हूँ, तुम्हारी जिंदगी चौपट करने का जिम्मेदार मैं हूँ, इन सबकी जिंदगियाँ चौपट करने का जिम्मेदार मैं हूँ।
This is All India Radio archives
फिर भी मैं इस घर से चिपका हूँ क्योंकि मैं अंदर से आराम तलब हूँ, घर गुजरा हूँ, मेरी हड्डियों में जंग लगा हुआ
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मैं नहीं जानती तुम सचमुच ऐसा महसूस करते हो या
है। मैं सचमुच महसूस करता हूँ, सचमुच महसूस करता हूँ।
This is All India Radio archives recording.
मुझे पता है मैं एक कीड़ा हूँ जिसने अंदर ही अंदर इस घर को खा लिया है। पर, पर, पर अब पेट भर गया है मेरा, हमेशा हमेशा के लिए भर गया है।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
और फिर बचा भी क्या है जिसे खाने के लिए और रहता रहूँ मैं यहाँ पर।
This is All India Radio archives recording.
तुम्हारा ख्याल है ममा?
लौट आएँगे रात तक। हर मंगल शनिचर यही सब होता है यहाँ।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
किन्नी, तुझे क्या हो रहा है वहाँ?
मुझे क्या हो रहा है यहाँ? ये टोस्ट है या कोयला है?
This is All India Radio archives
तू इधर आएगी एक मिनट?
नहीं आऊँगी,
recording.
नहीं आएगी?
नहीं आऊँगी। अंदर जाओ तो बाल खींचे जाते हैं, बाहर आओ तो किटपिट किटपिट किटपिट, और खाने को कोयला।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
अब उधर के कितने माची और खाने हैं।
मैं देखता हूँ उसे, कम से कम इस लड़की को तो।
This is All India Radio archives
सुन अशोक,
अरे मैं जाकर उसे
recording.
पहले तू आकर यहाँ बात सुन मेरी।
बताओ
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
कम से कम तुझे इस वक्त कहीं नहीं जाना है। वो अभी आने वाला होगा थोड़ी देर में यहाँ पर। और
कौन आने वाला है?
ममा का बॉस।
This is All India Radio archives recording.
ममा उसके जरिए तेरी नौकरी के लिए कोशिश कर रही होंगी ना?
मुझे नहीं चाहिए वो नौकरी, कम से कम उस आदमी के जरिए तो हरगिज नहीं।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
क्यों, उस आदमी को क्या है?
चुकंदर है वो आदमी जिसे न बैठने का शऊर है न बात करने का।
This is All India Radio archives recording.
पांच हजार तनख्वाह है उसकी, पूरा दफ्तर संभालता है।
पांच हजार तनख्वाह है, पूरा दफ्तर संभालता है, पर इतना होश नहीं कि अपनी पतलून के बटन।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
अशोक, बेकार बकवास मत कर।
ज़िंदगी में तुझे भी कुछ करना है अपने बाप की ही तरह।
This is All India Radio
उनका ज़िक्र क्यों खामखा बीच में लाती हो?
पढ़ाई थी तो तूने पूरी नहीं की।
Archives recording.
एयर फ्रिज में नौकरी दिलवाई तो छह हफ़्ते बाद छोड़कर चला आया।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
अब मैं नए सिरे से कोशिश करना चाहती हूँ।
क्यों करना चाहती हो? मैंने कहा है तुमसे कोशिश करने के लिए।
This is All India Radio archives
तो नौकरी के सिवा ऐसा क्या है जो तू
ये मैं नहीं कह सकता।
recording.
सिर्फ़ इतना कह सकता हूँ कि जिस चीज़ में मेरी अंदर से दिलचस्पी नहीं है,
ये आकाशवाणी संग्रहालय की
दिलचस्पी तो तेरी,
ठहरो मामा।
रिकॉर्डिंग है।
तू ठहर मुझे बात करने दे। दिलचस्पी तो तेरी सिर्फ़ तीन चीज़ों में है, दिन भर ऊँघने में, एक्ट्रेसों की तस्वीरें काटने में और और घर की ये चीज़ वो
This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी
चीज़ ले जाकर।
घर कहती हो तुम।
संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
तो तू इसे क्या समझ कर रह रहा है?
देख अशोक,
मैं इसे,
This is All India Radio archives recording.
मामा के ये सब कहने का मतलब सिर्फ़ इतना है कि
मैं नहीं जानता मतलब। बिनी तू चली गई यहाँ से, मैं तो अभी यहीं रहता हूँ।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
तो क्यों नहीं तू भी फिर?
कैसी बात कर रही हो मामा?
कैसी बात कर रही हूँ? यहाँ पर सब लोग समझते क्या है मुझे?
This is All India Radio Archives recording.
एक मशीन जो कि सबके लिए आटा पीस पीस कर रात को दिन और दिन को रात करती रहती है, मगर किसी के मन में जरा से भी ख्याल नहीं इस चीज के लिए कि कैसे मैं इस, इस घर के लिए सब कुछ करती रहती हूँ।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio archives recording. Mohan Rakesh ने कई उपन्यासों की भी रचना की। उनके प्रसिद्ध उपन्यास हैं अंधेरे बंद कमरे, अंतराल, न आने वाला कल, बाकलमा खुदा आदि।
Mohan Rakesh की रचनाओं पर कई फ़िल्में भी बनी। फ़िल्म माध्यम और लेखक के बीच के संबंध पर बोलते हुए Mohan Rakesh ने कहा था,
मैं ये समझता हूँ कि फ़िल्म एक ऐसा मीडियम है जिसके लिए या तो चीज़ें लिखी जानी चाहिए अलग से।
This is All India Radio archives recording.
जब फ़िल्म बनाने वाले किसी नॉवल या कहानी पर फ़िल्म बनाने लगते हैं तो उसमें या तो जो अफसाना निगार या नॉवलिस्ट है वो ये सोचे नहीं कि ये इस मतलब ये कहानी का या नॉवल का
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
तर्जुमा है एक तरह से, और उसको पूरी छूट दे दे बनाने वाले को, या फिर बनाने वालों को जो अदबी वो चीज़ें हैं वो उठानी नहीं चाहिए।
This is All India Radio archives recording.
फ़िल्में बहुत अच्छी बन रही हैं और कुछ नए लोग मेरा ख्याल है बहुत अच्छी फ़िल्में बनाएँगे, मगर मैं फ़िल्मों में गया हूँ ये बात गलत है, क्योंकि हालाँकि तीन फ़िल्में मेरी लिखी चीज़ों पे बन चुकी हैं, आ, मगर इसके साथ ही मैं ये
आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। This is All India Radio Archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
ज़रूर कहना चाहूँगा आपसे, मेरा संबंध इन नई इनकलाबी फ़िल्मों से है भी या रहा भी है। उसके बाद मैं दरअसल अपनी किताब में ही लौट जाना चाहता हूँ।
This is All India Radio archives recording.
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है।
मैं सिर्फ लिखने वाला आदमी हूँ और नाटक जो कि मेरी मेज़ पर कागज़ों पर लिखा जाता है, मेरे लिए मेरी अपनी चीज़ वही है।
This is All India Radio Archives recording.
मैं ज़्यादा से ज़्यादा वक्त अपना अपनी ही मेज़ पर अपने ही काम में लगाऊँ।
ये आकाशवाणी संग्रहालय की रिकॉर्डिंग है। Mohan Rakesh को आषाढ़ का एक दिन के लिए 1968 में संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
तीन जनवरी 1972 को दिल्ली में सैंतालीस वर्ष की आयु में Mohan Rakesh का निधन हो गया।
श्रोताओं, आपको अनुगूंज की आज की ये कड़ी कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा। तो अब हमें यानी मंगत राम,
और रमा पांडे को दीजिए अनुमति। नमस्कार।
नमस्कार।